इस वीडियो में बात करेंगे CA intermediate November 24 exam related क्या रहेगा रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट। चाहे आप फाउंडेशन एग्जाम पास करके इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो या डायरेक्ट एंट्री के थ्रू इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो, क्या रहेगा लास्ट डेट, कैसे रजिस्ट्रेशन करना, कैसे फ्री में बुक मिलेगा आप लोगों को सीए न्यू कोर्स का। आप स्टूडेंट्स को पता है ना, मई 24 एंड ऑनवर्ड एग्जाम से सीए न्यू कोर्स में एग्जाम होगा, तो ये डाउट आना ही नहीं चाहिए। अगर आप लोग सीए इंटरमीडिएट का प्रिपरेशन करना चाहते हो नवंबर 24 के लिए, तो उससे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा सीए कोर्स में। ठीक है, आप लोग रजिस्ट्रेशन भी कर लोगे, बुक भी ऑर्डर कर लोगे, अपना प्रिपरेशन भी स्टार्ट कर दोगे, फिर भी कुछ स्टूडेंट्स एग्जाम नहीं दे पाते क्योंकि एग्जाम फॉर्म ही नहीं फिल कर पाते। तो ध्यान से बातें को सुन लेना, सारा अपडेट Chartered studies करता है, वो भी सबसे पहले। तो जैसे ही एग्जाम फॉर्म आएगा ये चैनल सबसे पहले अपडेट कर देगा। साथ में कैसे एग्जाम फॉर्म फिल करना, CA Intermediate new course का डिटेल वीडियो इस चैनल पे आ जाएगा। तो आप लोग अभी से चैनल को सब्सक्राइब करके ऑल नोटिफिकेशन बेल दबा दीजिए ताकि सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और अनाउंसमेंट मिस ना हो पाए। अब बात कर लेते हैं रजिस्ट्रेशन करने का क्या रहेगा आखिरी डेट। चाहे आप सीए फाउंडेशन एग्जाम पास करके इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो या सीधा डायरेक्ट एंट्री से सीए इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हो, रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट सेम होता है। और आप लोगों की जानकारी के लिए बता दें, सीए इंटरमीडिएट में डायरेक्ट एंट्री से भी रजिस्ट्रेशन होता है और फाउंडेशन रूट से। अभी जो स्टूडेंट्स फाउंडेशन का एग्जाम दिसंबर 23 में पास करेंगे वो लोग पहला अटेम्प्ट नवंबर 24 में दे पाएंगे। तो सबसे पहली बात क्या, फाउंडेशन का एग्जाम दो, रिजल्ट आएगा, उसके बाद ही नवंबर 24 के लिए रजिस्ट्रेशन कर सकते हो फाउंडेशन रूट से। लेकिन डायरेक्ट एंट्री रूट से ऑलरेडी रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। और जिनका फाउंडेशन या सीपीटी ऑलरेडी पास है, अभी तक रजिस्ट्रेशन नहीं की है, तो वो लोग भी चाहे तो रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। अगर आपको नवंबर 24 का एग्जाम देना है तो रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट क्या है, 1 मार्च 2024। और मई 24 का रजिस्ट्रेशन करने का आखिरी डेट क्या था, 1 सितंबर 2023। तो मई 24 के लिए लास्ट डेट जा चुका है। अभी नवंबर 24 का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो चुका है। फाउंडेशन वाले आप लोग जो एग्जाम दे रहे हो दिसंबर 23 का, आराम से वेट करो, रिजल्ट उससे पहले आ जाएगा और आप लोग भी आराम से रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। लेकिन ध्यान देना, 1 मार्च 2024 आखिरी डेट रहेगा। चाहे आप डायरेक्ट एंट्री से रजिस्ट्रेशन कर रहे हो या आप फाउंडेशन पास करके रजिस्ट्रेशन कर रहे हो, एक साथ रजिस्ट्रेशन फी आपको 18,000 का पेमेंट करना पड़ेगा, तब जाके CA Intermediate New course में आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। लेकिन 1 मार्च 2024 से पहले रजिस्ट्रेशन करोगे तभी जाकर के नवंबर 24 के एग्जाम में अपीयर कर सकते हो। लेट करोगे नहीं एग्जाम दे पाओगे। 1 मार्च से जैसे ही 2 मार्च हो जाएगा तो आप नवंबर 24 के एग्जाम में अपीयर ही नहीं कर सकते।
देखो स्टूडेंट्स, रजिस्ट्रेशन कैसे करना, इस टॉपिक पे मैंने डिटेल वीडियो बना रखा। फाउंडेशन रूट से, यानी कि जो बच्चे फाउंडेशन पास कर चुके हैं इंटरमीडिएट में रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, तो फाउंडेशन रूट से इंटरमीडिएट कोर्स में कैसे रजिस्ट्रेशन करना, इस टॉपिक पे भी डिटेल वीडियो बना रखे हैं। वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जो लोग सीधा फाउंडेशन का एग्जाम नहीं दिए हैं या फाउंडेशन का एग्जाम दिए पास नहीं कर पा रहे, डायरेक्ट एंट्री रूट से सीधा सीए इंटरमीडिएट कोर्स में जाना चाहते हैं, डायरेक्ट एंट्री रूट से सीए इंटरमीडिएट कोर्स में कैसे रजिस्ट्रेशन करना, डिटेल वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। जब आप लोग एक बार रजिस्ट्रेशन कर दोगे ना, तो रजिस्ट्रेशन का वैलिडिटी पांच साल के लिए होता है। अगर वो एक्सपायर हो जाएगा तो फिर से चार सौ रुपया दे करके पांच साल के लिए वैलिडिटी बढ़ा सकते हो। यानी कि सीए इंटरमीडिएट कोर्स का रजिस्ट्रेशन का वैलिडिटी होता है दस साल, और दस साल में आप बीस अटेम्प्ट दे सकते हो। कैसे रजिस्ट्रेशन करना है एक बार फिर से बोल रहे हैं, फाउंडेशन जो पास कर चुके हैं वो फाउंडेशन पास वाला वीडियो देखे, डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। जो लोग डायरेक्ट एंट्री से रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं, डायरेक्ट एंट्री का पूरा प्रोसेस भी बताया कैसे रजिस्ट्रेशन करना, जो गाइडलाइन होता है उस टॉपिक पे भी बात कर रखा है। डायरेक्ट एंट्री के मन में, आपके मन में डाउट आ रहा होगा ना, वीडियो देखो रजिस्ट्रेशन करने वाला, आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। तो कैसे रजिस्ट्रेशन करना, रजिस्ट्रेशन करने वाला वीडियो देख लोगे ना तो आपको आइडिया हो जाएगा फ्री में बुक कैसे ऑर्डर करना। तो ये डाउट ही नहीं आना चाहिए। जब आप पेमेंट कर दोगे ना अठारह हजार का, तो आपको दस दिन के करीब वेट करना होगा, आपको घबराने का जरूरत नहीं है, तभी जाकर के आपको रजिस्ट्रेशन कंफर्म का मेल मैसेज आएगा। इसके बाद जब रजिस्ट्रेशन कंफर्म का मेल मैसेज आ जाएगा, इसका पांच से सात दिन फिर से वेट करना पड़ेगा सीडीएस का मेल आने के लिए। सीडीएस का मेल आ जाएगा, इसके बाद फ्री में बुक ऑर्डर कर सकते हो। सारे वीडियो का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि सीए रिलेटेड एक भी इंपॉर्टेंट अपडेट और अनाउंसमेंट मिस ना हो पाए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।